नमस्कार, आप देख रहे हैं KHABAR MEDIA। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे एक बार फिर से Rhea चक्रवर्ती और शौविक चक्रवर्ती और इसके साथ साथ पूरी Rhea चक्रवर्ती की फैमिली की परेशानी बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। जी हां, आप सभी को पता होगा कि Sushant Singh Rajput केस में दोस्तों Rhea चक्रवर्ती की फैमिली को लोगों ने खूब बुरा भला कहा था और यहाँ तक कि कहा था कि Rhea चक्रवर्ती की ही वजह से Sushant Singh Rajput की जान गई है और Rhea चक्रवर्ती को जेल जाना चाहिए। लेकिन इसी बीच दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे अब एक बार फिर से Rhea चक्रवर्ती की परेशानी बढ़ी है और दोस्तों एनसीबी की टीम ने न सिर्फ Rhea चक्रवर्ती के ऊपर बड़ा बयान दिया है बल्कि Rhea चक्रवर्ती की गिरफ्तारी भी हो सकती है। तो जानने के लिए दोस्तों आप सभी हमारी इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। दोस्तों Rhea चक्रवर्ती जो है वो शुरू से ही Sushant Singh Rajput केस में बेहद ही ज़्यादा परेशानी में नजर आई है और हमने देखा है कि कहीं पर भी अगर सुशांत केस की बात होती है तो वहां पर Rhea चक्रवर्ती का नाम सबसे पहले आता है। इसके पीछे बड़ी वजह यही रही है दोस्तों कि Rhea चक्रवर्ती का Sushant Singh Rajput से बेहद ही करीबी संबंध था, जिसकी वजह से Rhea चक्रवर्ती पर Sushant Singh Rajput के फैंस की हमेशा नजरें गड़ी रहती हैं और सुशांत के फैंस को ऐसा लगता है कि Rhea चक्रवर्ती ने ही Sushant Singh Rajput के साथ इस बड़ी घटना को अंजाम दिया, जिसकी वजह से Sushant Singh Rajput खत्म हो गए हैं। हालांकि जब Sushant Singh Rajput केस को अब चौदह महीना बीत चुका है, इसके बाद भी दोस्तों Sushant Singh Rajput के फैंस आज भी Rhea चक्रवर्ती को लेकर अक्सर बुरी भली बातें कहते रहते हैं और ठीक ऐसा ही वाकया एक बार फिर से सामने आया है। जी हाँ, मैं आपको बता दूं अभी हाल ही में दोस्तों एनसीबी के जो सूत्र हैं उनसे खबर सामने निकल कर आ रही है और एनसीबी की तरफ से दोस्तों अब बड़ा बयान दिया गया है Rhea चक्रवर्ती पर और उनका कहना है कि Rhea चक्रवर्ती से एक बार फिर से Sushant Singh Rajput केस में ड्रग्स एंगल से पूछताछ हो सकती है। दोस्तों ये बात मैं आप हम सभी जानते हैं कि कितनी बुरी तरह से Rhea चक्रवर्ती ड्रग्स केस में Sushant Singh Rajput केस के सामने आने के बाद फंसी थी और Rhea चक्रवर्ती अकेले ही नहीं बल्कि शौविक चक्रवर्ती और उसके साथ साथ Rhea चक्रवर्ती की पूरी फैमिली भी ड्रग्स केस में बहुत बुरी तरह से फंसी थी, जिसके बाद Rhea चक्रवर्ती को दोस्तों एक महीने की जेल हुई थी तो वहीं शौविक चक्रवर्ती को लगभग तीन महीनों तक जेल में रहना पड़ा था। अब इसके बाद एनसीबी सूत्रों ने कहा है कि हमारी पूरी तरह से Rhea चक्रवर्ती पर एक बार फिर से नजरें गड़ी हुई हैं। हम इस बात की पूरी तरह से अपडेट ले रहे हैं कि क्या Rhea चक्रवर्ती फिर किसी ड्रग्स पेडलर से जुड़ी हुई है या फिर नहीं जुड़ी हुई है। उनका कहना है कि अगर Rhea चक्रवर्ती इस टाइम पर भी किसी ड्रग्स पेडलर से जुड़ी होगी या फिर किसी भी तरह से वो ड्रग्स की बातें करती होगी या फिर उसकी व्हाट्सअप चैट एक बार फिर से अगर चेक करने में पाया जाता है कि Rhea चक्रवर्ती ने ड्रग्स की किसी भी तरह से लेन देन की बात की होगी तो Rhea चक्रवर्ती की और उसकी फैमिली से फिर से पूछताछ होने के बाद रिया को गिरफ्तार किया जा सकता है। तो यहां पर दोस्तों एनसीबी ने बेशक से Rhea चक्रवर्ती को जेल से बाहर छोड़ दिया है, लेकिन सिद्धार्थ पिठानी की गिरफ्तारी के बाद से इस बात की दोस्तों पूरी तरह से संभावना है कि Rhea चक्रवर्ती के ऊपर न सिर्फ सीबीआई की और एनसीबी की नजरें गड़ी हुई हैं बल्कि इन्होंने Rhea चक्रवर्ती को गिरफ्तारी का एक जाल भी बिछाया है। अगर Rhea चक्रवर्ती उस जाल में थोड़ी सी भी गलती करती है तो निश्चित तौर पर फंस जाएगी और Rhea चक्रवर्ती को बहुत जल्द आप सभी एक बार फिर से सलाखों के पीछे देख पाएंगे। और इस बार Rhea चक्रवर्ती या फिर शौविक चक्रवर्ती ही नहीं बल्कि Rhea चक्रवर्ती की पूरी फैमिली जेल के पीछे जा सकती है। तो दोस्तों क्या लगता है आपको, क्या एनसीबी की ये मेहनत सफल हो पाएगी? क्या Rhea चक्रवर्ती Sushant Singh Rajput केस में एक बार फिर से जेल जाने वाली है? जरूर कमेंट करके बताइएगा। साथ ही वीडियो को लाइक करके शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।